Hello students, welcome to Megha-D Classes. आज हम बच्चों पढ़ेंगे Reflex Action और Reflex Arc के बारे में। Reflex Action जिसके बारे में आपने टेंथ में भी पढ़ा था, उसे हम बोलते हैं प्रतिवर्ती क्रिया, और Reflex Arc का मतलब होता है प्रतिवर्ती चाप। अब हो सकता है कि थोड़ा सा नाम सुन के आपको अपना लास्ट ईयर का पढ़ा हुआ कुछ याद आ गया हो, बट अगर आपको नहीं भी याद आया तो मैं आपको एक सिंपल से एग्जाम्पल के द्वारा बताना चाहूंगी। आपने नोटिस किया होगा कि आप नॉर्मल बैठे हो और आपका ध्यान नहीं है, और सडनली एकदम से आपके शरीर के किसी भी अंग पे कोई गर्म चीज या कोई ठंडी चीज या कोई नुकीली चीज या कोई खतरनाक एनिमल या कोई जहरीला जानवर जब आप देखते हो तो आप एकदम से घबरा जाते हो और आप अपने हाथ या पाँव को झटक लेते हो। मतलब जिस जगह पे वो चीज आपको टच होती है आप एकदम से उसको देख ले, झटक लेते हो, और झटकने के बाद आप देखते हो कि क्या चीज थी जिससे मैं डर गया या जिससे मैं इतना घबरा गया। तो इसको हम बोलते हैं Reflex Action, कि एक ऐसा रिस्पॉन्स जो इनवॉलेंट्रीली होता है। इनवॉलेंट्रीली मतलब कि उसमें आपकी कोई सोच, आपकी कोई इच्छा, कोई विचार नहीं होता। और इसमें क्या होता है, ये रिस्पॉन्स क्विक होता है, मतलब बहुत जल्दी ये रिस्पॉन्स हो जाता है और ये रिस्पॉन्स ऑटोमेटिक होता है। तो इसको हम बोलते हैं Reflex Action. और ये हमारी बॉडी का एक नेचुरल सिस्टम है डिफेंस का, कि अगर हम किसी खतरनाक चीज से अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो ये नेचुरली हमारी बॉडी का एक डिफेंस सिस्टम है। तो अगर आपसे सिंपल भाषा में डेफिनेशन पूछी जाती है कि Reflex Action क्या है, तो आप ये कह सकते हो Reflex Action is a quick, rapid, automatic and involuntary response to a given stimulus and it involves the part of a central nervous system. इसमें बेसिकली हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है वो इन्वॉल्व रहता है। और Reflex Action करने के लिए जो पूरा रास्ता फॉलो किया जाता है, मतलब जब तक हमारे शरीर को कोई स्टिमुलस मिलता है और उस स्टिमुलस के हिसाब से हमारा शरीर क्या रिस्पॉन्स देता है, तो स्टिमुलस से लेके रिस्पॉन्स के बीच का जो पूरा रास्ता है कि वो कौन से ऑर्गन से किस ऑर्गन तक गया, that complete path followed during the reflex action is known as the reflex arc. अब यहाँ पे आपको ये चीज एक डायग्राम के रूप में समझाई गई है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक पर्सन का लेग एरिया दिखाया हुआ है, तो यहाँ पे लेग एरिया पे कुछ भी नीडल या कोई नुकीली चीज आके टच हुई, तो जब वो चीज यहाँ पे नुकीली टच होती है तो इमीडिएटली वो अपने पैर को झटक लेता है। लेकिन यहाँ से यहाँ तक आने में जो कमांड है वो किस तरीके से गया, सबसे पहले जब कोई पॉइंटेड चीज हमारे पैर पे टच होती है तो वो बन जाती है स्टिमुलस। उस स्टिमुलस को हमारी मसल्स के जो सेल्स हैं वो एक रिसेप्टर, रिसेप्टर होता है जो कि सिग्नल को रिसीव करता है, मतलब ग्रहण करता है, जिसको आप ग्राही भी कह सकते हो। तो यहाँ पे जो हमारी मसल सेल्स हैं वो एक तरह से रिसेप्टर का काम करते हैं, तो वो इस संदेश को आगे लेके जाएंगे। फिर उसके बाद जो हमारी एफरेंट नर्व फाइबर्स हैं, हमने स्टार्टिंग में जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पेरिफेरल नर्वस सिस्टम किया था, उसमें हमने दो टाइप की नर्व्स पढ़ी थी, एफरेंट एंड ईफरेंट। एफरेंट थी जो ऑर्गन से ब्रेन तक कमांड को लेके जाती हैं और इफरेंट होती हैं जो ब्रेन से वापस ऑर्गन तक कमांड को लेके आएँगी। तो ये जो एफरेंट पाथवे है या ये जो एफरेंट फाइबर्स हैं, ये इस सिग्नल को मसल से लेके जाएँगी डोर्सल रूट गैंग्लियन में और वहाँ से ये मैसेज जाएगा हमारे ब्रेन में। फिर ब्रेन में उसको एनालाइज किया जाएगा, डिटेक्ट किया जाएगा और ये सिग्नल जब वापस लेके आते हैं तो वो लेके आती है मोटर न्यूरॉन्स। मतलब हमारी बॉडी में अलग अलग तरह के न्यूरॉन्स हैं, तो जो न्यूरॉन मैसेज को ब्रेन तक लेके जाती हैं उन्हें हम बोलते हैं सेंसरी न्यूरॉन। फिर जो न्यूरॉन्स उस मैसेज को वापस लाएँगी उन्हें हम बोलते हैं मोटर न्यूरॉन्स। और जो फाइबर्स यानी कि जो नर्व फाइबर्स इसमें इन्वॉल्व है उन्हें हम बोलते हैं इफरेंट नर्व फाइबर्स। तो इफरेंट पाथवे के द्वारा वही मैसेज वापस हमारी मसल्स में आ जाएगा, बट अब हमारी मसल्स रिसेप्टर होने की बजाय इफेक्टर है, क्योंकि उस टाइम उन्होंने सिग्नल को रिसीव किया था तो वो रिसेप्टर थी। अब उस सिग्नल के अकॉर्डिंगली उन्होंने क्रिया की है, इफेक्ट दिखाया, तो अब वो इफेक्टर बन गई। और जैसे ही इफेक्टर के पास ये संदेश आएगा तो वो हमारी लेग को आगे कमांड देगी कि उसने किस तरीका का रिस्पॉन्स करना है, पैर को आगे करना है या पीछे करना है। तो ये जो कंप्लीट पाथवे यहाँ फॉलो किया गया स्टिमुलस से लेके देन रिस्पॉन्स तक, this complete pathway is known as the reflex arc. और ये जो कंप्लीट प्रोसेस है ताकि हम उस सिचुएशन से बच जाएँ, that complete process is known as the reflex action.